कितना बार ये लोग हारे, मतलब एक नंबर के लिए, दो नंबर के लिए, तीन नंबर के लिए चूक रहे थे। और ये सब होने के बाद लास्ट में आज के डेट में इनका जो पिछला बार दरोगा का रिजल्ट आया है, इनमें दरोगा का इनका फाइनल हो चुका है। तालियां इनके लिए। तो तो यही जानना चाहते हैं, आप समझ सकते हैं कि कहता ना आदमी, अगर लगे रहिएगा तो कहीं ना कहीं सफलता मिलना है, अगर आप सोच लीजिएगा तो भाई बैठ जाइएगा। तो एक चीज हम आज इनका इंटरव्यू लेना चाहते हैं। आइए धीरज जी, ये बताइए कि आप जब आपका बहुत सारा रिजल्ट नहीं आ रहा था तो आपको कैसा फील हो रहा था?
बुरा फील हो रहा था सर, बुरा फील हो रहा था।
है? बुरा फील हो रहा था।
तो
आसपास के लोग कुछ बोल रहे थे?
अब देखिए, एक होता है सामने से बोलना, एक पीठ पीठ पीछे भी बोलता है लोग, लेकिन सब अच्छा था, सब अच्छा बोल रहा था।
हाँ,
अगर नहीं हो रहा है तो सच्चाई को सुनिए आप।
अच्छा, नहीं होता सच्चाई को सुनिए। अच्छा, लोग कोई अगर कुछ बहुत लोग हमसे बोलते हैं कि आसपास रिश्तेदार लोग बोलता है ना कि तोरा से हो ही है, ये सब तो बड़ा बेकार लगता है। तो क्या उस सुनकर मतलब कोमा में बैठ जाना चाहिए या कुछ करना, क्या करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर अगर नहीं होना तो अपने साथ इंसाफ भी करना चाहिए।
हाँ।
जैसे कि अगर नहीं है तो मत जाइए उसमें, सिंपल सी बात है।
हाँ।
अगर है आप में तो किसी का मत सुनिए, आप यहाँ पे आइए, पढ़िए, सच्चाई का बात।
जी हाँ, तो वही बता रहे थे कि हम लोग को भी बुरा लगता है जब कुछ बच्चों का रिजल्ट एक नंबर के लिए, दो नंबर के लिए नहीं होता है। तो हम जब भी इनसे मिलते थे तो बोले क्या कुछ हुआ, कुछ हुआ? बोला हाँ सर दिए हैं, हाँ सर दिए हैं, बीपीएससी का पीटी आ गया है, हाँ सर दिए हैं। आ, इन्हीं के इन्हीं के जो बैच बैचमेट में एक और थे ज्योति जी हैं, पिछला बार वो इंटरव्यू दिए थे बीपीएससी का। मतलब इनका जो ग्रुप था बहुत सीनियर ग्रुप था लोग का, तो कुछ लोग का ग्रुप अलग हुआ, कुछ लोग अलग हो गए, कुछ लोग नौकरी पा चुके हैं। मतलब नौकरी पा चुके हैं मेरे नज़र में पता है, जब वो मतलब वो नहीं होता है इधर उधर नौकरी नहीं, थोड़ा सा अच्छा लेवल का नौकरी नौकरी कहलाता है। तो इनका जो लेवल है दरोगा का है, लेकिन हमको लगता है दरोगा तक रुकेंगे नहीं, आगे कुछ सोच रहे हैं क्या?
बीपीएससी का पीटी का रिजल्ट आया था तो फिर उसमें फिजिकल था इसका, आप लोगों को पता होगा, दरोगा का फिजिकल था तो नहीं कर पाए, लेकिन अब जाके करना है, इसको पूरा करना है।
हाँ ठीक है। तो वही है, इससे पहले भी एक बार मोनू शर्मा आए थे मेरे पास। मोनू शर्मा पहले जीडी निकाले थे, फाइनल दिए थे, उसके बाद फिर बोले कि सर हमसे होगा नहीं। दो साल बाद फिर आए और फिर टेस्ट देना शुरू किए। हम वो एक ही बात बोलते हैं, अरे लगे रहो ना, लगे रहोगे तो हो जाएगा, तुम तेज थे ही, क्या है थोड़ा सा और हल्का हल्का पॉलिश करते रहना है। और उसके बाद फिर दिया, फिर दरोगा हुआ, अभी आज जाके गोवा में पोस्टेड है, हैं? तो हम तो हमेशा देखें, जो लोग बहुत तेज होने का मतलब नहीं है, आप बहुत तेज उससे कोई मतलब नहीं है, आप कंटिन्यूटी में है कि नहीं, बस इतना ही मतलब रखता है। गधा भी तेज हो सकता है, लेकिन तेज आदमी <laughs> हाँ, अब हम चाहते ना आपको कुछ मोटिवेट के लिए कुछ ये बोले आप, लीजिए।
ना सर, इसमें हटा दीजिए हमें।
हाँ इसी में माइक के लिए है, हाँ माइक के लिए, उसके लिए, मोबाइल के लिए। हम्म
देखिए, सबसे हम घुमा घुमा के बात नहीं करेंगे, जो है इसी में से हम भी कुछ किए हैं, जानते हैं। मतलब कि शुरू शुरू में हम यहाँ पे जब आए थे मुकेश सर के पास, तो एक टेस्ट दिए थे हम लोग, तो उसमें आया था मेरा लगभग सैंतीस नंबर आया था शुरू शुरू में, और एक बस लड़की थी जो हमसे पीछे थी, बाकी सब लोग आगे था। तो हुआ क्या कि उस समय थोड़ा सा हमको सुनने में मिला कि, और लोग होपलेस भी किए, साथ में लोग थे, जब दोस्त लोग तो मजाक करने नहीं करता है जी। तो और तो हम बोले थे कि देखो एक बार तो अभी फर्स्ट मरबे करेगा, घबराओ मत। यहाँ पे एक छोटा सा बात से हम शुरू करते हैं। देखो बता रहे हैं, मेरा दो हज़ार पाँच तक पढ़े हुए हम लोग हैं, और निन्यानवे का मेरा मैट्रिक है, उन्नीस सौ निन्यानवे का। किसी किसी का तो बर्थडे भी होगा तुम लोग का उधर, ठीक है। तो एकदम सच्चाई वाला बात बता रहे हैं, कोई घुमा, मेरा निन्यानवे का मैट्रिक है, तो किसी के बर्थडे होगा वहाँ पे, बहुत लोगों का तो दो हज़ार तीन चार का भी होगा।
कब है कब है?
तो हुआ क्या ना कि हम पढ़ाई छोड़ दिए और हम लोग हम दूध बेचने लगे थे, ठीक है। दूध बेचते बेचते पंद्रह सोलह लगभग सत्रह में आके हमको फिर से दिक्कत हुआ, तो फिर से आए इसमें। तो उस समय मेरा सोच लो कि एज कितना हो गया होगा, ठीक है। वेट था मेरा छियासी किलो हो गया था। एज का तुम लोग को पता है, जोड़ लो भाई, ठीक है, देखो मैं लागत हाँ <laughs> आज जानते हो। और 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 कंपटीशन का लेवल भी देखिए रहे हो तुम लोग, जो सच्चाई है भाई सामने है, ठीक है। तो हम आए सर के पास और सर पूरा योगदान कर दिए हमको। जैसे कि अब ऐसा बोलेंगे थोड़ा पैसा वैसा के मामले में तो तुम कंसेशन कराने लगेगा, <laughs> लेकिन बहुत सहयोग सर किए हैं, मतलब फ्री वाला सहयोग कर दिया, ऐसा ही समझ लीजिए, ठीक है। इसके बाद शुरू किए, एक छोटा सा बात बता रहे हैं, हम बैडमिंटन खेलते हैं ना, बैडमिंटन हम खेलते थे पहले, तो उसमें क्या था ना कि छूट मेरा, जैसे कि तीन चार बार का बक्सर डिस्ट्रिक्ट चैंपियन रह चुके हैं हम।
रिकॉर्डिंग हो रहा है।
तो हुआ क्या ना कि फिर से मेरा छूट गया था बैडमिंटन, तो एक लड़का लोग था, दोस्त लोग, फिर भर दिया था फॉर्म उसमें, और एक चैंपियन से मेरा मैच हो गया, मैं भिड़ गया था पहला ही मैच। तो हम सोच रहे थे ना कि इसको कैसे हराया जाए, अगर मतलब कि अगर आप सोचते हैं कि इस एग्जाम को कैसे क्रैक किया जाए, तो उसी तरह से उसको हम सोचने लगे थे।
उस समय पढ़ते नहीं थे, बस सोच रहे थे इसको कैसे हराया जाए, क्या क्या उपाय है, क्या क्या इस पे फंडा है, क्या सोचा जाए इस पे। ये तो भाई तय है कि ये जीत जाएगा क्योंकि बहुत अच्छा प्लेयर था वो। तो हम सोचे कि इसको कैसे हराया जाए, उस तरह से कुछ दिमाग लगाया जाए। हम दिमाग लगाए, उसको करते करते हम हरा दिए। कहाँ से कि पिछला बार मतलब कि तीन चार साल हम चैंपियन रह चुके हैं, इसलिए टेक्निकली तो ठीक थे हम, फिजिकली बहुत ख़राब थे, मतलब कि छियासी किलो नब्बे किलो एक वजन होता है, तो लेकिन हरा दिए। देखो इसी तरह से ना एग्जाम भी होता है, तुम अभी लगेगा कि तुम योग्य नहीं है उसके लिए, बहुत लोग लगेंगे ना कि अरे यार एस एस सी का कटअप कहाँ से कहाँ चला गया, सब लोग देख रहा है, या फिर दरोगा का भी हर चीज़ में देख रहे हो लोग कि कहाँ से कहाँ जा रहा है। लेकिन इसको इस तरह से सोचो ना कि ठीक है कि तुम भाई बहुत बड़े हो, लेकिन इसको कैसे क्रैक किया जाए, अपने स्तर से दिमाग लगा लगा के इसको तुम लोग करोगे ना तो हो जाएगा। कहे से कि जब हम कर लिए ना, सच बता रहे हैं, जब हम कर लिए ना तो कोई कर लेगा। बस यही है, कंटिन्यूटी रखो, काम हो जाएगा। विश्वास करना, किसी चीज़ पे विश्वास करना, इस चीज़ पे करना। जब हम कर लिए ना, मतलब कि समझ लो कि जो दस बारह साल पंद्रह साल मतलब दूध बेचा है यार, वो जब कर लिया तो कोई भी कर लेगा, ये सच्चाई है।
इनका दूध का चलता था, रोज सुबह जाना, दूध लाना, सुबह बेचना, फिर शाम बेचना, मतलब अपना खर्च तक निकालना। और सोचिए, आप एक चीज बताते हैं, पच्चीस के बाद जब कोई आदमी जाता है ना तो डिप्रेशन का शिकार होने लगता है। पच्चीस और तीस के बाद क्या होता है कि जब आप कुछ नहीं कर पाते तो और डिप्रेशन होने लगता है, मन करता है आत्महत्या कर लें। और इस एज तक में आकर सफलता पाना और लगे रहना, ये बहुत बड़ी बात
थोड़ा सा एक बात और बोल देते हैं, देखिए देखिए कुछ सच्चाई के साथ हम चाहते हैं कि बात करें, कुछ सच्चाई के साथ। देखिए किसी भी चीज़ में ना अनुशासन को थोड़ा सा रखिएगा, टाइम मैनेजमेंट को ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा हम खुल के बोलेंगे, कोई लड़का है अगर किसी लड़की से बात करता है या फिर लड़की है लड़का से बात करती है, तो उसी तरीके से ना उसको मैनेज करे, पढ़ाई के थ्रू बात करे कि भाई इसमें पढ़ने वाला ही होना चाहिए, उस तरह से मैनेज करे उसको। ये नहीं कि दिन भर लग जाए। आज के युवा में है, या तो पबजी खेलेगा या तो फिर उस तरह से बातें करते रहेगा। तो थोड़ा सा सच्चाई से हम चाहते हैं, क्योंकि देखिए इस तरह से बात ना यहाँ पे मंच पे आके कोई बोलने वाला नहीं मिलेगा, लेकिन हम चाहते हैं ना कि इस तरह से सब लोग समझे। आप लोग युवा हैं और इस चीज़ को समझ सकते हैं, इस चीज़ को फेस भी कर रहा होगा कितना लड़का, तो उस तरह से ना मैनेज कीजिए कि आपका दो तीन साल कम से कम ना इस लाइन से ना मत खराब हो, थोड़ा सा इसको मैनेज करके चलिएगा। सब लोगों को हम कह रहे हैं, एक बड़े भाई के तरह हम बोल रहे हैं, ठीक है ना, उस तरह से समझिएगा।
है।
लीजिए।
ठीक, चलिए फिर।